Hello student, so this is your lecture three. तो आ, हमने लेक्चर टू में क्या पढ़ा कि जो न्यूक्लियॉन्स हैं उनका अपना एक ऑर्बिटल मोशन होता है इलेक्ट्रॉन की तरह ही, और उसकी वजह से जो उनका ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम था वो था एल। और दूसरा मोशन क्या था, स्पिन, कि वो अपने एक्सिस के अराउंड स्पिन करते हैं जैसे कि इलेक्ट्रॉन्स करते हैं, तो उसकी वजह से जो उनका एंगुलर मोमेंटम था वो एस था, और इनका रिजल्टेंट क्या था हमारा न्यूक्लियॉन्स के केस में आई। ठीक है, तो ये हमने लास्ट लेक्चर में अपने पढ़ा था। अब हम दूसरे टॉपिक पे जाते हैं जो कि है Magnetic Dipole Moment. ठीक है, तो आपको इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट याद होगा, उसमें क्या होता था कि हमारे दो अपोजिट चार्ज होते थे Q plus Q, और उनके बीच में एक डिस्टेंस होती थी D। ठीक है, तो उसके बाद इसका जो इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट है वो हम P से रिप्रेजेंट करते थे, और P is equals to क्या होता था, Q into D। ठीक है, तो ये तो हमारा क्या होता था इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट। वैसे ही हमारा क्या है यहाँ पे Magnetic Dipole Moment. तो अब हम देख लेते हैं कि ये क्या होता है। तो आ, सबसे पहले ये हमें क्या याद रखना है कि हमेशा Magnetic Dipole Moment का जो सोर्स है वो करंट है। ठीक है, तो यहाँ पे इसी हम लेते हैं कि कैसे हमारा Magnetic Dipole Moment हम डेराइव करते हैं। तो मानते हैं कि हमारा एक चार्ज प्लस ई है जो कि एक ऑर्बिटल मोशन कर रहा है। ठीक है, तो जब एक चार्ज मूव कर रहा है तो उससे क्या होता है, एक करंट मिलती है। ठीक है, तो सिंस एक चार्ज इस लूप में मूव कर रहा है तो एक हमारी करंट भी इसी डायरेक्शन में फ्लो हो रही है। ठीक है, तो हमें जो सोर्स है हमारे डायपोल मोमेंट का वो तो हमें मिल गया। ठीक है, अब हम इसका फॉर्मूला देखते हैं कि वो क्या होता है। तो Magnetic Dipole Moment को जो क्लासिकली लिखते हैं वो होता है mu is equals to I into A. अब यहाँ पे हमें आई और ए की वैल्यू देखनी है। तो करंट के लिए हमें पता है सबसे सिंपल फॉर्मूला क्या है कि Q is equals to I T होता है। तो यहाँ से हमारी जो करंट है वो क्या हो जाएगी, Q by T। अब हमें Q की वैल्यू पता है कि ये क्या है, E है हमारा, तो Q की जगह हमने E रख दिया, और T क्या है, time, time is equals to distance upon speed. तो अब सिंस यहाँ पे जो पार्टिकल है वो एक सर्कल में मूव कर रहा है, तो एक सर्कुलर, एक सर्कल के ये जो इसकी बाउंड्री है इस पे मूव कर रहा है। ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा कि इसका जो पाथ लेंथ होगी वो कितनी होगी, टू पाई आर, अगर इसकी जो रेडियस है वो आर है तो। ठीक है, तो टी की जगह हमने टू पाई आर रख दिया और इसकी जो स्पीड है वो मान लेते हैं वी है। तो इस तरह से हमारी करंट मिल गई हमें। तो ये वैल्यू हमने यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दी, I is equals to E V upon two V two pi R, और ए की वैल्यू सिंस ये एक सर्कल है तो सर्कल का जो एरिया होगा वो क्या होगा, पाई आर स्क्वायर.
तो यहाँ से हमें अपने जो मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू है वो यहाँ से मिल गई कि E by two M L. अब हमने इसको वेक्टर फॉर्म में लिखा है यहाँ पे, तो म्यू is equals to हो गया हमारा E upon two M and L, ठीक है। तो ये हमारा Magnetic Dipole Moment का एक जनरल फॉर्मूला हमें मिल गया। अभी हम देखते हैं कि ऑर्बिटल Magnetic Dipole Moment जो है वो क्या होगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अब कोई भी अगर आपको क्वांटिटी मेजर करनी है तो आपको एक्सटर्नली कुछ अप्लाई करना होता है। तो इस केस में सिंस आप इसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी देख रहे हैं तो आपको एक मैग्नेटिक फील्ड लगाना ही होगा। तो मान लेते यहाँ पे हमने माना कि जो हमारा मैग्नेटिक फील्ड है वो हमने जेड डायरेक्शन में लगाया है पार्टिकल के, ठीक है। तो इसीलिए हमने क्या किया कि यहाँ से जो हमने म्यू की वैल्यू लिखी है वो म्यू एल जेड लिखी है। सिंस ऑर्बिटल की बात कर रहे हैं इसीलिए एल आया, और सिंस uh, हमने फील्ड जो है वो जेड डायरेक्शन में लगाया इसलिए हमारा जेड आया। तो इस तरह से हमारा जो Magnetic Dipole Moment आया है वो ई बाई टू एम और एल की जगह हमने एल का जो जेड कंपोनेंट है वो रख दिया जो कि है एल जेड। अब एल जेड को जब हम अप्लाई करेंगे वेव फंक्शन पे तो हमें मिल जाएगा M L Z H cross, ठीक है। तो फाइनली ये सब वैल्यूज जब हम पुट करते हैं तो हमें जो फॉर्मूला मिला वो mu N M L Z हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो ये फैक्टर है E H cross upon two M उसे न्यूक्लियर मैग्नेट्रॉन बोला जाता है। जैसे कि आपको याद होगा बोर मैग्नेट्रॉन आपने इलेक्ट्रॉन के लिए पढ़ा है। तो यहाँ पे E H cross upon two M P जो कि प्रोटॉन का मास है वो है, तो उसकी वैल्यू आके आती है five point zero five ten raised to minus twenty seven joule per tesla. तो ये हमारा सिंप्लीफाइड एक फॉर्मूला मिल गया है हमें ऑर्बिटल Magnetic Dipole Moment का। तो ये जो फॉर्मूला था हमारा, ये तो एक जनरल, ये एक पर्टिकुलर जो हमारा चार्ज हम लेके चले थे जो कि ई था उसके लिए था, तो ये ई चार्ज के लिए हो गया। अब अगर हमें एक जनरल फॉर्मूला लिखना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक फैक्टर हमने जी एल लिख दिया है, ठीक है, जिसमें बाकी जो भी चार्जेस हैं उसका फैक्टर जी एल की जगह आ जाता है। तो जैसे कि अगर आपका ई चार्ज ही था तो जी एल की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी वन, ठीक है। बाकी और क्या वैल्यू होगी वो भी हम आगे देखेंगे, ठीक है। अब ये तो हुआ ऑर्बिटल Magnetic Dipole Moment आपका। अभी हम देखते हैं कि स्पिन Magnetic Dipole Moment क्या होगा। तो हमने इसी फॉर्मूले से एनालॉजी लेके एल की जगह हमने एस रख दिया यहाँ पे, तो ये हो गया म्यू एस जेड, और जी एल की जगह हो गया जी एस और mu N M S Z, M L Z की जगह ये हो गया है एम एस जेड। तो इस तरह से ये जो आपके फॉर्मूले हैं वो ऑर्बिटल Magnetic Dipole Moment के लिए ये फॉर्मूला है और स्पिन Magnetic Dipole Moment के लिए ये फॉर्मूला। तो ये हमारे जनरलाइज्ड फॉर्मूले हैं। तो अब हम आगे देखेंगे कि जो हमारे ये फैक्टर्स आए जी एल और जी एस, अभी हम एक्चुअली इसमें Nuclear Physics में हम अभी बेसिकली किसके लिए पढ़ रहे हैं, न्यूट्रॉन्स के लिए और प्रोटॉन्स के लिए। तो अभी हम उसी के लिए देखेंगे कि ये जो जी एल की वैल्यू है और जी एस की वैल्यू है वो क्या होती है।
तो जो फैक्ट इस जो जीएल है या जीएस है उसे हम लैंडे फैक्टर बोलते हैं, ठीक है। तो इसकी वैल्यू जो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के लिए है वो यहाँ पर लिखी हुई है कि जब ऑर्बिटल मोशन के लिए जो जीएल की वैल्यू है वो प्रोटॉन के लिए वन है और न्यूट्रॉन के लिए ज़ीरो है। अब आपको समझना है कि वन और ज़ीरो कैसे आया। वन तो आपने लास्ट केस में देख ही लिया कि कैसे ई चार्ज के लिए जो जीएल की वैल्यू है वन आती है। अब न्यूट्रॉन के लिए वो ज़ीरो क्यों आई? तो सबसे पहले मैंने क्या बताया था कि हमेशा ही जो आपका Magnetic Dipole Moment है उसका सोर्स क्या है? करंट, ठीक है। और करंट का फ्लो होगी जब कोई चार्ज, एक फाइनाइट चार्ज का जो पार्टिकल है वो मूव करेगा, ठीक है। पर न्यूट्रॉन के लिए हमारा चार्ज कितना होता है? न्यूट्रॉन पे तो कोई चार्ज होता ही नहीं, तो उसकी जो करंट होगी वो भी क्या होगी? ज़ीरो। तो अगर करंट की वैल्यू ही ज़ीरो है तो फिर उसका Magnetic Dipole Moment भी कुछ नहीं होगा। इसीलिए हमारा जो जीएल की वैल्यू है यहाँ पे वो ज़ीरो आई है। ऑर्बिटल मोशन की वजह से कोई भी करंट फ्लो नहीं होगी न्यूट्रॉन की, ठीक है। <clears throat> अब ये तो बात हुई ऑर्बिटल मोशन की, और दूसरा मोशन था हमारा स्पिन। स्पिन की वजह से जो फैक्टर आते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के वो ये आते हैं, ठीक है। ऐसे ही आपको याद होगा कि ये तो जैसे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए है, इलेक्ट्रॉन के लिए जो जीएस की वैल्यू है वो क्या होती है? टू होती है, ठीक है। <clears throat> तो अब हम देखते हैं कि अगर हमारे जो न्यूक्लियॉन्स है वो फ्री पार्टिकल्स हैं, तो जब कोई भी पार्टिकल फ्री है यहाँ पर तो उसका सिर्फ कौन सा मोशन मैटर करेगा? स्पिन। क्योंकि ऑर्बिटल मोशन के लिए क्या है, आप एक बाकी मतलब कोई एक सेंटर ऑफ मास होगा उसके अबाउट ही कोई पार्टिकल मूव करेगा, पर जब वो फ्री हैं तो उनका जो क्या मोशन होगा, सिर्फ वो स्पिन ही करेंगे अपने एक्सिस पे। तो इसीलिए यहाँ पे हम देखते हैं कि इनका जो स्पिन एंगुलर स्पिन जो होगा, मैग्नेटिक मोमेंट होगा, वो क्या होगा, ठीक है। तो उसके लिए जो हमने लास्ट जो हमारा फॉर्मूला निकला था जो कि था mu S Z is equals to G S mu N M S Z, spin के लिए हमारा ये जनरल फॉर्मूला आया था। अब हमें किसके लिए निकालना है? प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के लिए। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि म्यू एस जेड की जगह हमने सिंपली सिर्फ म्यू पी लिख दिया है। ये ऑब्वियस है कि हम जेड कंपोनेंट की बात कर रहे हैं। और जी एस की जगह हमने जी एस पी लिख दिया है क्योंकि हम प्रोटॉन के लिए बात कर रहे हैं, और एम एस जेड की जगह हमने एम एस पी रख दिया है। वैसे ही हमने यहाँ पे न्यूट्रॉन के लिए भी किया है। तो अब सिंस एम एस जेड जो एम की वैल्यू है यहाँ पे, सिंस जो हमारे पार्टिकल्स हैं प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन वो फर्मियोन है, ठीक है। अब फर्मियोन्स के लिए क्या होता है कि जो स्पिन की वैल्यू है वो क्या होती है, मतलब यहाँ फर्मियोन्स के लिए क्या होता है, हाफ इंटीग्रल स्पिन होती है, पर यहाँ पर जो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स हैं उनको जो स्पिन होती है वो वन बाय टू होती है इलेक्ट्रॉन की तरह ही, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एम एस की जगह यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी वन बाय टू। तो इस तरह से हमारे जो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स का जो मैग्नेटिक मोमेंट है वो ये आए। अब हमने जो हमारे यहाँ से फैक्टर्स थे ये वैल्यूज हमने यहाँ पर रख दी।
तो जब ये वैल्यूज़ हम यहाँ पर रखेंगे तो जो वैल्यू आएगी म्यू एस और म्यू पी की, वो क्या आएगी? टू पॉइंट प्रोटॉन के लिए आएगी two point seven nine two seven mu N और न्यूट्रॉन के लिए आएगी minus one point nine one three one mu N. तो ये हमारे मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू आई प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के लिए। अब इनका मीनिंग क्या है कि जो म्यू पी है वो पॉजिटिव है और जो म्यू एन है वो नेगेटिव है। तो इसका मतलब क्या निकलता है? तो सबसे पहले हम ये पार्टिकल्स मानते हैं कि ये हमारा जो है प्रोटॉन है, सॉरी, हम ये मानते हैं कि ये हमारा प्रोटॉन है। तो इसकी जो स्पिन है वो ये जो ब्लैक एरो है वो दिखा रहा है कि इसकी स्पिन की डायरेक्शन क्या है। अब जब स्पिन है, इसकी स्पिन की जो डायरेक्शन है वो जो राइट हैंड थंब रूल है उससे निकाली जाती है। ये आप देख रहे हैं कि अगर ये डायरेक्शन है मोशन की तो फिर इसकी जो स्पिन की डायरेक्शन है वो ये होगी। तो वैसे ही हमने यहाँ पे एस पी लिख दिया, तो ये हमारे प्रोटॉन की स्पिन की डायरेक्शन है। तो इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट है उसकी डायरेक्शन भी सेम ही है, इसीलिए हमें यहाँ पर एक पॉजिटिव साइन मिल रहा है। ठीक है, दूसरा केस क्या है, ये मान लेते हैं हमारा न्यूट्रॉन है। तो न्यूट्रॉन के केस में भी स्पिन अगर ये इसकी डायरेक्शन यही है तो इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट है उसकी डायरेक्शन अपोजिट है, इसीलिए हमें यहाँ पर एक नेगेटिव साइन मिल रहा है। तो ये तो बात हुई इनकी डायरेक्शन की। और इस तरह हमें पता चला कि अगर जो हमारे फ्री प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स हैं उनकी जो स्पिन की डायरेक्शन है वो क्या होगी।